साथियों, आप लोग पीसी खरीदने के इच्छुक हैं, लैपटॉप नहीं खरीदना चाहते हैं, सिर्फ पीसी खरीदना चाहते हैं और आपका माइंड डाइवर्ट हो गया कि हम एक नॉर्मल पीसी खरीदें या फिर एक all in one PC खरीदें, कौन सा पीसी बेटर रहेगा, किस पीसी में ज़्यादा सुविधाएं हैं, किस में ज़्यादा स्कोप है, कौन सा कम इन्वेस्ट के लिए, कौन से में ज़्यादा इन्वेस्ट होगा, ये सारा जानेंगे बिल्कुल डिटेल से इस वीडियो में, तो इसमें अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है Manoj kumar और आप देख रहे हैं अपना टेक्निकल चैनल Computer Guruji. तो सबसे पहले जान लेते हैं नॉर्मल पीसी के बारे में। देखिए, नॉर्मल पीसी आप परचेज करते हैं मार्केट से तो आपको सबसे पहले तो सीपीयू डिसाइड करना पड़ेगा, आप क्या उसमें स्पेसिफिकेशन ले रहे हैं। सीपीयू के अंदर एक बड़ा सा डब्बा आता है, सीपीयू बॉक्स आता है, फिर हमको एक मॉनिटर परचेज करना पड़ता है, कीबोर्ड माउस भी लेना पड़ता है, अलग से स्पीकर भी परचेज करने पड़ते हैं। और जब हम इनको असेंबल करके इकट्ठा करके रखते हैं तो ये स्पेस भी काफ़ी ज़्यादा रोकता है। इसके विपरीत अगर हम बात करें ऑल इन वन की, तो ऑल इन वन के अंदर आपको देखने के लिए वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक एलईडी देखने को मिलेगी। उसी एलईडी के अंदर, इसीलिए इसको all in one PC कहते हैं कि उसी एलईडी के अंदर आपको सीपीयू मिलता है, सभी पोर्ट्स इसके अंदर मिलेंगे, कीबोर्ड माउस भी आपको वायरलेस ही लगाने पड़ेंगे। सबसे बड़ा बेनिफिट इसका ये है कि एक तो ये कम स्पेस लेता है, यानी कि हमको ज़्यादा स्पेस घेरने की ज़रूरत नहीं है इसके लिए, ज़्यादा हमारे पास कचरा नहीं बिखरता। कचरा कैसे बिखरता है? जब वायर ज़्यादा बिखरती है। इसमें वायरों का झंझट है ही नहीं, सिर्फ एक वायर लगती है अडेप्टर के लिए, इसको पावर सप्लाई के लिए। बाकी कीबोर्ड माउस भी वायरलेस हैं तो उनकी वायर भी यहाँ पे कनेक्ट नहीं हो पाती है। स्पेसिफिकेशन की बात करें तो पहले शायद ऑल इन वन में इतने ज़्यादा स्कोप नहीं थे, अब जितने भी all in one PC आ रहे हैं उनके अंदर काफ़ी स्कोप आ रहे हैं, हम उनको अपग्रेड भी कर सकते हैं, उसमें एक्स्ट्रा पोर्ट आ रहे हैं, एक्स्ट्रा एसएसडी हम लगा सकते हैं, हार्ड डिस्क को अपग्रेड कर सकते हैं, रैम को भी हम अपग्रेड कर सकते हैं, रैम के भी एक्स्ट्रा स्लॉट मिलते हैं। यदि आप नॉर्मल पीसी के लिए 24 से 26 इंची एक एलईडी परचेज़ करते हैं तो शायद वो एलईडी ही आपकी 15,000 से 20,000 की कीमत की एलईडी एलईडी आ जाती है। और फिर सीपीयू तो वो भी आपका लगभग ये लगा लो 55 से 60,000 कम से कम रेंज के अंदर वो पड़ता है। और यदि हम all in one PC लें तो ऑल इन वन पीसी 40,000 से अप टू पचास पचपन हज़ार तक का अच्छा ऑल इन वन पीसी आ जाता है। और best all in one PC कौन सा है, कौन सा हम परचेज करें, तो कुछ best all in one PC हैं जिनका मैं जिक्र करूंगा आपके साथ, जो कि काफ़ी कंपेटेबल, काफ़ी चीप प्राइस के अंदर है, काफ़ी अच्छी बेटर क्वालिटी है, काफ़ी अच्छे उसके अंदर स्पेसिफिकेशंस है, जिनमें आप अपना नॉर्मल ऑफिस का काम भी कर सकते हैं, गेमिंग कर सकते हैं और अपने नॉर्मल लेवल तक की वीडियो एडिटिंग भी उसके अंदर कर सकते हैं। और ये all in one PC latest twelve generation, Intel की ट्वेल्थ जनरेशन के साथ आठ G B RAM, four core और एट थ्रेड के साथ भी आपको मिलते हैं। तो आज के समय में ज़रूरी नहीं है कि हम एक नॉर्मल पीसी परचेज़ करें, हम एक अच्छा all in one PC भी खरीद सकते हैं। ज़्यादा नुकसान की, ज़्यादा घाटे की कार नहीं है। अब कौन सा all in one PC खरीदें, इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तो हमारे साथ बने रहिए। हमारा आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में कमेंट्स में बताएं। हमारे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, में लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पर तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।